देश विदेश की सबी पड़ों से थुड़े रहने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब परें और दाराई का तबारा ना भूलें और फबत पारें हमारी पहली नजर नमस्कार मैं प्रिती शर्मा और आप देख रहें कॉर्पेट प्लेटी न्यूस खबर हल्दवानी से है आज हल्दवानी नगर निगम के मेयर आफिस में वाट पार्शाद अबब अन्य व्यक्तियों के द्वारा नगर निगम मेयर डॉक्टर जुगेंदर पाल सिंग रूतेल होती है वहीं दूसरे और प्राचिन देवी मंदिर के सामने बेस हॉस्पिटल के पास अवं मशली बजार में बनाये गए कूड़े घर से भार सरकों पर विखरने के कारण मानसून के चलते बिमारियों को दावत दे रहा है वहीं इनका कहना है कि एक और शहर में कोविड-19 प्रकोब दिन प्रते दिन परता जा रहा है वहीं शहर में कूड़े के अवस्था होने के कारण डेंगू मुलियरिया वान ने घातक बिमारिया भी आम जंदा को अपनी चपेट में ले सकती है जिसके बाद नगर निगम मेयर का कहना है कि कूड़ा घरों में अत्यादी वस्था भी बधाल हो जाती है मांसून की बारिश के चलते जिसका समदान नगर निगम के द्वारा अतिशिग्र कराया जाएगा वहीं वाड 16 के पार्षत का कहना है कि वाड में तीन बड़े कूड़ा घर है जिसमें घरों में प्रते दिन लगबग 12 से 15 वाड़ों कूड़ चाहिए जिनके द्वारा यह सुनिचित किया जाए कि जो भी व्यक्ति खूड़ा डालने आता है वे खूड़े घरों के अंदर ही डाले ना कि सड़कों पर कूड़ा फैलाए वहीं पार्षा से सवाल करने पर प्राचिन देवी मंदिर एवं बच्चों की पार्षाला के पा पार्षात का कहना है कि हमारे अथक प्रायासों के बाद फूरे की समस्या का निदान काफी हद तक सही कर दिया गया है। बाकी जिस शिकायते नगन निगम जो गिंदर पौल सिंग रोतेला को बता दी गई हैं जिसमें मेयर का कहना है कि जल्दी बाडू की समस्याभम पजार छितमे सडकों में गड़ों के विवस्ता जल्दी दुरुस्त करा दी जाएगी आप देख रहा है हलदवानी से अतुला गरवाल के रिपोर्ट फिलाल कपरों में इतना ही बाकी खबरों के रिदेखतेरी कॉटबेट पुलेटी न्यूस नमस्कार